पूरा सरीब खुल जाना चाहिए दीरे धीरे हो जाएए दीरे धीरे दोड़ेए उड़े लागए लंबा गहरा स्वांस लीजिए छोड़िए जितना हम कर सकते हैं हम प्रारंभिक सादक हैं तो उसी हिसाब से करेंगे अब हम तेज बुदे जितना जो कूछ सकता है उचा बहुत सुंदर प्रिलाक्स एट दो तीन चाहर पांच बापर उसी हिसाब से नो तीन चाहर पांच अब दोनों हागों से एक साथ करेंगे इस पर हमारा ब्रेन टेज होता है उसी करेंगे दोनों हमारा याप्रिहास करेंगे कमर दर्द में भी लाबकारी रिलाक्स पादहस्तासन स्वासभरा पुरिवान मकर कुंडले वान किरीटी हारी फिरन्य ब्रपुधत संख चक्रहा ओम इत्राय नमहा ओम रविये नमहा ओम तुर्याय नमहा ओम भानुवे नमहा ओम खगाय नमहा ओम फूष्णे नमहा ओम फिरन्य गर्भाय नमहा ओम आठ नू दस ग्यारा बारा रिलाक्स हो जाएगे हाथ नीचे हाथ उपर तीन स्वास छोड़ते हुए सामने जुकना है कोशिश करें ज्यादे से ज्यादा नीचे हम प्रेख भी कोई सपास करें गुटने हमारे सीधे रहेंगे चार एक पैर पीछे पांच दोनों पैर पीछे छे नीचे लेग जाएंगे अस्टांग नमस्कार इसमें हमारे आठ अंग तर्पी को इसपास करेंगे नो जिगंगासन में उपर दस बापर ग्यारा एक पैर आगे बाद प्रुरीदा ग्यारा बापर आएंगे दस ग्यारा में दोनों हाथ उपर बादा नमस्कार मुद्रा मापी चाहूंगी जंगाओं के पास हतेलियों का रुख आसमान की ओर हतेलियां जंगाओं से 6-6 इंच की दूरी पर गर्दन सीधी आखे बंद पूरा ध्यान स्वासों पर सूर्य नमस्कार के बाद जो एनरजी आपके अंदर आई है उसे अनुभव करेंगे जो जो किर्याएं आपके सरीर में घट रही है सुस्ती ठकान जकडन दूर होती है एक बार उन्हा करेंगे ताड़ासन लेटे लेटे हाथ बापस ले आए अब हम पवन मुक्ता आसन का भ्यास करेंगे इसमें लेटे रहना है आपको पहले अपना दाहिना पैर मोडते हुए दोनों हाथों से क्लोक करके पकड़ना है अगों की इससे हमारे मालिस होती है पाचन अंग हमारे पुष्ट होते हैं आपस्अ होती है आपस्ट है मालिस है आपस्ट है अंग आपस्ट कर दो की आपस्ट की यह कर दो क्या कि आपके बंद रहेंगी एक से हमाया है